Hello everyone, welcome back to Coachify. आज हम उत्तर प्रदेश का जनरल नॉलेज यानी कि कंप्लीट स्टैटिक अवेयरनेस डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि आपकी आने वाली यूपी की सारी एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। जैसे कि आपकी अभी जो करंटली आने वाली है वो है UPPCL, UPRVUNL और यूपी पुलिस। ये सारी एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो आपको आज का सेशन कंप्लीट एंड तक देखना है, अच्छे से देखना है, क्योंकि आपके ईच एंड एवरी टॉपिक को यहाँ पे एक्सप्लेन किया जाएगा। प्लस आपको उससे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी आपको मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे इन्फॉर्मेशन मिलेगी, आपको ईच टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस भी देखने मिलेंगे एंड उसी से रिलेटेड अच्छी इन्फॉर्मेशन भी देखने मिलेंगी। तो स्टार्ट करते हैं सेशन को और देखते हैं। सबसे पहले हम इंडेक्स को डिस्कस करते हैं। इंडेक्स मतलब कि इसमें मैं आपको क्या-क्या एक्सप्लेन करने वाली हूँ। सबसे पहले होगा आपका Historical Facts about UP. UP कैसे फॉर्म हुआ, कुछ जो भी Historical Facts है वो हम देखेंगे। Then Basic Facts देखेंगे यूपी की, then UP के स्टेट सिम्बॉल्स देखेंगे, Geographical Facts देखेंगे यूपी का, then वेटलैंड साइट मतलब कि जो रामसर साइट्स मिली यूपी को वो हम देखेंगे, GI Tags देखेंगे, देन Famous Temples देखेंगे यूपी के, Wildlife and Bird Sanctuaries of UP, states and river, nicknames of UP, lakes in UP, Popular Dance Forms of UP, Fair and Festivals of UP, Important Monuments of UP and UNESCO World Heritage Site जो भी यूपी को मिली है वो भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इन सभी टॉपिक्स को मैं आपको सबसे पहले एक क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करूंगी, फिर आपको इन्फॉर्मेशन मिलेंगी और वो जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी आपके एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि वो जो इन्फॉर्मेशन कवर अप की जा रही है, जो भी आज तक के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं उसके बेसिस पे वो इन्फॉर्मेशन को कवर किया गया है। तो आपको इस सेशन कहीं पे भी स्किप नहीं करना है, कंप्लीट एंड तक देखना है। अगर आप 45 मिनट्स देते हो तो आप कंप्लीट यूपी को जान जाओगे, इसलिए आपको सेशन को थोड़ा भी स्किप नहीं करना है, कंप्लीट एंड तक देखना है। अगर आपको लगता है कि इससे अलावा कोई और भी टॉपिक है यूपी का जो हमने कवर अप करना चाहिए था, वो भी आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें ताकि हम आने वाले सेशन में वो भी आपके साथ डिस्कस कर पाए। तो गाइस स्टार्ट करते हैं सेशन को और देखते हैं हमारा सबसे पहला क्वेश्चन। तो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, on which day does Uttar Pradesh celebrate its statehood day? Uttar Pradesh अपना स्टेटहुड डे कौन से दिन मनाता है? आंसर होगा twenty fourth of January, that is option A इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। तो उत्तर प्रदेश का स्टेटहुड डे जो मनाया जाता है वो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी को मनाया जाता है। इसी को याद रखने के लिए आप ऐसे याद रख सकते हो कि छब्बीस जनवरी को होता है रिपब्लिक डे, उसके दो दिन पहले यूपी का स्टेटहुड डे मनाया जाता है।
अब हम कुछ Historical Facts के बारे में देखेंगे उत्तर प्रदेश की। It is home to most powerful empires of medieval and ancient times, Magadha, Nanda, Maurya, Shunga, Kushan, Rashtrakuta, Pala and Mughals. तो ये एक मध्ययुगीन और प्राचीन काल के जो सबसे शक्तिशाली साम्राज्यों का जो राजा थे उन लोगों का ये घर था, ठीक है, जो कि थे मगध, नंद, मौर्य, शुंगा, कुषाण, राष्ट्रकूट, पाल एंड मुगल्स, ठीक है। It was formed on 1st April 1937 as the United Province of Agra and Awadh and was renamed Uttar Pradesh in 24th Jan 1950. 1st April 1937 को जो यूपी था वो as a United Province of Agra and Awadh उसे बोला जाता था, उसे उस टाइम पे बनाया गया था। एंड उसके बाद उसका रीनेम किया गया 24th ऑफ जैन 1950 को and United of Province Agra and Awadh का नाम चेंज करके उत्तर प्रदेश रख दिया गया, ठीक है। तो जिसकी मैंने आपको बताया, इसीलिए 24th ऑफ जैन को यूपी का स्टेटहुड डे मनाया जाता है। अगर आपको पूछा गया कि वो कब फॉर्म्ड हुआ था, कब उत्तर प्रदेश फॉर्म्ड हुआ, तो आपका आंसर हो जाएगा 1 अप्रैल 1937 as United Province of Agra and Awadh, ठीक है। उस टाइम पे जो नाम था वो United Province of Agra and Awadh था एंड अभी जो है मतलब उसके बाद 24 ऑफ जैन 1950 को रीनेम किया गया एंड फिर उत्तर प्रदेश नाम रखा गया। In 1920 the capital of province shifted from Allahabad to Lucknow. 1920 में जो कैपिटल था वो इलाहाबाद था और उससे लखनऊ कर दिया गया। On November 9, 2000, the state of Uttaranchal, the 27th state of India, was carved out of Uttar Pradesh and in January 2007, the new state changed its name to Uttarakhand. 9 नवंबर 2000 को जो उत्तरांचल स्टेट था, हमारे इंडिया का 27th स्टेट था, उसे निकाल दिया गया यूपी से, क्योंकि पहले यूपी और उत्तरांचल कॉमन हुआ करते थे, बट उसे निकाल दिया गया, उसे इंडिविजुअल स्टेट बनाया गया उत्तरांचल को, और 2007 में उत्तरांचल का नाम चेंज कर दिया गया और उत्तराखंड रख दिया गया। Some important national leaders from UP were Motilal Nehru, Jawaharlal Nehru, Madan Mohan Malviya and Govind Vallabh Pant, who represent Indian National Congress. तो ये कुछ important leaders जो थे, नेशनल लीडर्स जो थे, वो हमारे यूपी से बिलोंग करते थे, जो कि कांग्रेस पार्टी से थे। ये थी हमारा कुछ Historical Facts about Uttar Pradesh. अब हम Basic facts जो है उत्तर प्रदेश की वो सारी हम देखेंगे। तो सबसे पहले आती है हमारी उत्तर प्रदेश की कैपिटल जो है वो है लखनऊ। ऑफिशियल लैंग्वेज है हिंदी एंड एडिशनल लैंग्वेज अगर पूछी गई तो वो हो जाएगी उर्दू। देन एरिया जो है वो आपको स्पेसिफिकली ध्यान में तो वैसे नहीं रखना है, मैंने एज अ इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड किया है। अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस मैंने यहाँ पे रखा है। बहुत जगह डिफरेंट डिफरेंट फिगर्स है तो आपको हर जगह अलग अलग देखने मिलेगी। तो यहाँ पे जो मैंने मेंशन की है वो है two lakh forty three thousand two hundred and eighty six square kilometre. Area wise UP का जो रैंक करता है वो फोर्थ है and population wise UP first rank है एंड यूपी का जो पॉपुलेशन है वो अराउंड ट्वेंटी करोड़ है, ठीक है, अराउंड ट्वेंटी करोड़ अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस। ये जो मैंने फिगर लिखी है ये 19 करोड़ 95 लैक्स 81,477 लिखी है, बट आप इसे 20 करोड़ कंसिडर कर सकते हो। देन सेक्स रेशियो जो है वो 912 फीमेल्स पर थाउजेंड मेल, मतलब जहाँ पर थाउजेंड मेल के अकॉर्डिंगली 912 फीमेल्स है। लिटरेसी रेट जो है वो है 69.7% एंड इसी में अगर पूछा गया आपको कि मेल का लिटरेसी रेट कितना है तो वो है 79.24% एंड फीमेल का पूछा गया तो वो होगा 59.26%। द नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट जो है वो है 75 एंड इसी में अगर आपको पूछा यूपी की नंबर ऑफ डिवीजन्स कितनी है तो वो हो जाएगी आपकी 18 डिवीजन्स, ठीक है। Member of legislative assembly and member of legislative council seats, अगर लेजिस्लेटिव की सीट्स पूछी मतलब कि एमएलए की सीट्स पूछी गई तो आंसर होगा 404 जो है वो मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली मतलब एमएलए की सीट्स है and member of legislative council की सीट्स पूछी गई तो वो 100 हो जाएगी, ठीक है। 404 में एक एंग्लो इंडियन की भी सीट है, ठीक है। देन आता है लोकसभा सीट। लोकसभा मतलब हो, लोकसभा की जो सीट्स है वो है 80 एंड राज्यसभा की जो सीट्स है वो है 31। अब आपको यहाँ पे एक और चीज़ ये ध्यान में रखनी है कि कौन सी स्टेट है, ऐसा पूछा जा सकता है कि जिसकी सबसे ज़्यादा लोकसभा सीट्स है और लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट्स है तो वो है आपका यूपी। यूपी में सबसे ज़्यादा विधानसभा, विधान परिषद, लोकसभा सबकी सीट जो है वो सबसे ज़्यादा है, ठीक है। Then created on twenty fourth Jan 1950, जो कि हमने देखा इस दिन उसका फाउंडेशन डे मनाया जाता है यूपी का on twenty fourth of Jan 1950। First CM Govind Vallabh Pant, ये थे वहाँ के पहले चीफ मिनिस्टर गोविंद वल्लभ पंत। लेकिन अगर आपको पूछा गया कि फर्स्ट फीमेल चीफ मिनिस्टर कौन थी तो आंसर हो जाएगा सुचेता कृपलानी, ठीक है।
उसके बाद फर्स्ट गवर्नर जो थी वो थी सरोजिनी नायडू, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पहली फीमेल गवर्नर थी सरोजिनी नायडू। देन है हाईएस्ट पिक जो है वो है एमसॉट पिक, जो कि शिवालिक हिल्स पर है एंड उसकी फीट जो है वो है 3140 फीट। तो ये है highest peak of UP. Then major crops जो है वो है शुगर केन एंड इसी वजह से यूपी को शुगर बोल ऑफ इंडिया भी बोला जाता है। ठीक है, यूपी का जो निकनेम है या फिर यूपी को बोला जाता है तो वो बोला जाता है sugar cane bowl of India, sugar bowl of India. Sugar cane, wheat, maize, rice, barley, gram, potatoes, pulses and oil seeds, ये वहाँ के मेजर क्रॉप्स है और शुगर केन जो है वो वहाँ पे सबसे ज़्यादा उगाया जाता है। ठीक है, इसीलिए यूपी को शुगर बोल ऑफ इंडिया भी बोला जाता है। Handicrafts, chikan work, embroidery, furniture, clay toys, carpet weaving, silk, bangles, brassware work, brassware work etcetera. तो ये हैंडीक्राफ्ट्स में वहाँ पर फेमस है। तो ये जो था ये हमारा Basic Facts था अबाउट उत्तर प्रदेश जो कि हमने देखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which is the state tree of UP? UP का स्टेट ट्री कौन सा है? आंसर होगा अशोक। ये पिक्चर में आपको नजर आ रही होगी अशोका ट्री। तो अशोक ट्री जो है, अशोक ट्री जो है वो यूपी का स्टेट ट्री है। अब हम यूपी के स्टेट सिंबल्स देखते हैं। स्टेट एनिमल जो है वो है स्वैम्प डियर, जिसे को बारहसिंगा भी कहा जाता है। ये पिक्चर में आपको नजर आ रहा होगा। स्टेट बर्ड जो है वो है सॉरस क्रेन। स्टेट फ्लावर जो है उसका नाम है पलाश। ये पिच-, ये जो पिक्चर है, ये जो फ्लावर है, ये पलाश फ्लावर का पिक्चर है, जिसका बॉटनिकल नेम जो है वो है ब्यूटिया मोनोस्पर्मा एंड उसे टेसू, केसू और ढाक भी बोला जाता है। ठीक है, टेसू, केसू एंड ढाक, उसे पलाश भी बोला जाता है और साइंटिफिक नेम जो है वो है Butea monosperma. Then state tree जो है वो अशोक ट्री है। स्टेट गेम है field hockey and state dance है कथक डांस, जो कि हमारा इंडिया का एक क्लासिकल डांस फॉर्म भी है। इसके साथ बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Uttar Pradesh covers how many boundaries? Uttar Pradesh कितनी बाउंड्रीज को कवर करता है? आंसर होगा 9। कैसे, मैं आपको अभी एक्सप्लेन करती हूँ। आपको इस पिक्चर में मैप भी नज़र आ रहा होगा, उसको आपको अच्छे से ऑब्जर्व करना है जब भी मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी। It is situated in the northern part of India and share boundary with Uttarakhand, Bihar, Madhya Pradesh, Rajasthan, Haryana, Delhi, Himachal Pradesh, Jharkhand and Chhattisgarh. मतलब ये टोटल 9 स्टेट्स के साथ अपनी बाउंड्री कवर अप करता है। नॉर्थ वेस्ट में करता है वो उत्तराखंड एंड हिमाचल प्रदेश के साथ, वेस्ट में करता है दिल्ली, हरियाणा और राजस्थान के साथ। आपको ऑब्जर्व करना है जब मैं आपको कुछ बता रही हूँ।
साउथ में करता है वो मध्य प्रदेश के साथ, साउथ वेस्ट में करता है छत्तीसगढ़ के साथ एंड ईस्ट में करता है बिहार एंड झारखंड के साथ में। ठीक है, ये टोटल नाइन बाउंड्रीज को कवर करता है उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश ही ऐसा इकलौता स्टेट है जिसकी जो मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टेट्स के साथ बाउंड्री शेयर करता है। Then UP share its international border with Nepal, वो इंटरनेशनल बॉर्डर भी शेयर करता है नेपाल के साथ में विथ 651 किलोमीटर, मतलब 651 किलोमीटर की वो इंटरनेशनल बॉर्डर कवर करता है यूपी के साथ। Uttar Pradesh is a fourth largest state by the area and top most state by population. तो उत्तर प्रदेश जो है वो फोर्थ लार्जेस्ट स्टेट है, एरिया वाइज अगर देखा जाए तो फोर्थ लार्जेस्ट स्टेट है, बट बाय पॉपुलेशन अगर पूछा गया तो उत्तर प्रदेश जो है वो मोस्ट पॉपुलेटेड है। ठीक है, Lakhimpur Kheri is the largest district of Uttar Pradesh by area. According to area अगर आपको डीप में क्वेश्चन पूछा गया तो ये भी पूछा जा सकता है कि यूपी लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, तो वो होगा आपका लखीमपुर खीरी। ठीक है, ये थी कुछ geographical facts about Uttar Pradesh. Next question है, which fort of the Uttar Pradesh has not received UNESCO world heritage nomination? In इन ऑप्शंस में से कौन सा यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है जो कि यूपी को नहीं मिला है? आंसर होगा option D, Gagron fort. Gagron fort जो है उसे 2013 में राजस्थान के लिए यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट मिला था, वो यूपी से नहीं है। तो रिमेनिंग थ्रीज आर जो है, बचे हुए तीन जो है, उन तीनों को यूनेस्को यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट मिला है। आपको पिक्चर में नज़र आ रहा होगा। ताजमहल को मिला 1983 में, आगरा फोर्ट को मिला 1983 में एंड फतेहपुर सिकरी को मिला 1986 में। टोटल अभी at present 38 world heritage site है एंड वो जो डेटा है, वो जो नॉमिनेट करता है वो करता है यूनेस्को। यूनेस्को का फुल फॉर्म है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization and UNESCO का जो हेडक्वार्टर है वो है पेरिस फ्रांस में। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आगे आगे इसमें चेंजेस हो सकते हैं, यूपी को और भी यूनेस्को साइट्स मिल सकती है। तो जब भी आप फ्यूचर में इन फ्यूचर कभी कोई भी ये वीडियो दिखेगा उसमें कुछ भी अपडेट होगा तो वो आपको कंसिडर करना होगा। Which state has more Ramsar site in India? कौन सी स्टेट है जिसमें सबसे ज़्यादा रामसार साइट्स है इंडिया के अंदर में? तो आंसर होगा ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश को आठ रामसार साइट्स मिला है out of 42 Ramsar sites in India. अभी एट प्रेजेंट 42 रामसार साइट्स है इंडिया को जो दी गई है वो 42 साइट्स के लिए उन्हें दिया गया है और उसी में से जो आठ है वो उत्तर प्रदेश को मिला है। उन आठों को हम डिस्कस करेंगे।
तो वो एट जो है वो ये है, Nawabganj bird sanctuary, Parvati Agra bird sanctuary, Saman bird sanctuary, Samaspur bird sanctuary, Sandi bird sanctuary, Sarsai Nawar झील, upper Ganga river and Sur Sarovar. Sur Sarovar को अभी रिसेंटली दिया गया है। तो ये कुछ Wetland Sites है टोटल एट जिसे रामसर साइट दिया गया है। पूरे टोटल वर्ल्ड में अगर पूछा गया कि कितनी रामसर साइट्स है तो वो है 2400 एंड उसमें इंडिया की 42 है एंड उसमें यूपी की 8 है। ठीक है, मैं अभी तक की बात कर रही हूँ। ठीक है, द लार्जेस्ट रामसर साइट जो है इंडिया की वो है सुंदरबन वेटलैंड जो कि वेस्ट बंगाल में है। एंड जो स्मॉलेस्ट रामसर साइट अगर पूछा गया है इंडिया की तो वो है रेणुका वेटलैंड जो कि हिमाचल प्रदेश में है। बढ़ते आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Saharanpur wood craft has been given as the GI tag for which of the following state. Saharanpur wood craft जो है उससे कौन से स्टेट के लिए जीआई टैग दिया गया? तो आंसर होगा आपका option B Uttar Pradesh. Saharanpur wood craft इस तरीके का वुड क्राफ्ट होता है जो आपको पिक्चर में गिवन है, तो उसे जीआई टैग जो दिया गया वो यूपी उत्तर प्रदेश में दिया गया है। अब हम यूपी के जो भी GI Tags दिए गए वो सारे GI Tags को डिस्कस करेंगे। इलाहाबाद सुरखा गुआवा, गुआवा के लिए उसे दिया गया जो कि एग्रीकल्चर कैटेगरी से बिलोंग करता है। Then Banaras brocade and brocade saris, तो बनारस की जो साड़ीज़ है हैंडीक्राफ्ट से बिलोंग करती है उसे भी जीआई टैग दिया गया, आप सभी को पता होगा। Then Lucknow chikan craft, chikankari का जो क्राफ्ट है हैंडीक्राफ्ट से आता है अगेन, उसके लिए भी उसे जीआई टैग दिया गया। मलिहाबादी दशहरी, दशहरी जो आम होता है उसके लिए भी यूपी को जीआई टैग दिया गया जो कि एग्रीकल्चर कैटेगरी से बिलोंग करता है। हैंडमेड कारपेट ऑफ भाडोई, ये भी हैंडमेड कारपेट की इसका पिक्चर मैंने मेंशन किया है, ये जो कारपेट है इसे बोला जाता है भाडोई का हैंडमेड कारपेट, ठीक है, तो इसे भी जीआई टैग दिया गया है। Then Firozabad glass, Firozabad glass को भी हैंडीक्राफ्ट से बिलोंग करता है, उसे जीआई टैग दिया गया। Then Kannauj का परफ्यूम, ये मैन्युफैक्चरिंग में आता है। Then Kanpur सैडलरी, ये उसका पिक्चर यहाँ पे ऑलरेडी गिवन है सैडलरी का, कानपुर सैडलरी का, जो कि मैन्युफैक्चरिंग से बिलोंग करता है। Again Moradabad metal craft, Moradabad का जो मेटल क्राफ्ट है उसके लिए भी जीआई टैग दिया गया। देन वाराणसी ग्लास बीड्स, मतलब जो कंचे होते हैं उसे, वो भी हैंडीक्राफ्ट कैटेगरी में आते हैं, उसे जीआई टैग दिया गया। देन खुर्जा पॉटरी, जो कि मैंने यहाँ पे मेंशन की है खुर्जा पॉटरी, उसे जीआई टैग दिया गया। एंड then Saharanpur wood craft जो कि मैंने आपको बताया उसे भी जीआई टैग दिया गया। और भी कुछ जीआई टैग्स हैं, मैंने जितने यूपी को जीआई टैग्स दिए गए वो सारे यहाँ पे मेंशन किए हैं। काला नमक राइस, मिर्ज़ापुर का हैंडमेड दरी, then Meerut scissors, Agra दरी, देन लखनऊ जरदोजी, बनारस ब्रोकेट साड़ी ये रिपीट हुआ है। देन वाराणसी का वुडन जो टॉयज़ है जो यहाँ पे मैंने मेंशन किया उसके लिए भी GI टैग दिया गया। एंड ये जो ब्लैक क्ले पॉटरी है उसके लिए भी GI टैग दिया गया। तो ये सारे GI Tags है जो कि आपको ध्यान में रखने होंगे, एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है, तो आपको ये सब कुछ ध्यान में रखना है और उनकी कैटेगरी ध्यान में रखनी है जो कि मैंने आपको मेंशन की है, कौन सा एग्रीकल्चर कैटेगरी में आता है, कौन सा हैंडीक्राफ्ट में आता है, मैन्युफैक्चरिंग में कौन सा आता है, तो ये आपको सब कुछ ध्यान में रखना होगा। ठीक है, बढ़ते आगे। नेक्स्ट है हमारा Govind Ballabh Pant Sagar dam is situated on which river. तो ये कौन, ये जो डैम है ये कौन सी रिवर पर है? तो आंसर होगा रिहांद। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि गोविंद वल्लभ पंत सागर डैम जो है वो कौन सी रिवर पर है या फिर रिहांद रिवर पर कौन सा डैम है वो भी पूछा जाता है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको इसके ध्यान में रखना होगा। और भी कुछ डैम की यहाँ पे लिस्ट है जो कि मेंशन की है, वो हम देखते हैं। धनरोल जो है वो घाघर रिवर पर है, देन पारीछा जो है वो बेटवा रिवर पर है, रियांद रियांद रिवर पर है, उससे गोविंद वल्लभ पंत सागर भी बोला जाता है। देन गोविंद सागर जो है वो अगेन इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूज नहीं होना है between Govind Vallabh Pant and Govind Sagar. Govind Sagar जो है वो शहजाद डैम रिवर पर है एंड गोविंद वल्लभ पंत जो है वो रिहांद रिवर पर है। देन माता तीला बेटवा रिवर पर है, जामिनी जामिनी रिवर पर है, शहजाद डैम शहजाद रिवर पर है एंड शारदा सागर डैम जो है वो शारदा रिवर पर है। ठीक है, तो आपको ये सारे ध्यान में रखना है एंड मोस्टली आपको गोविंद सागर, गोविंद वल्लभ सागर, रिहांद ये सारा ध्यान में रखना होगा। बहुत बार रिपीटेडली वही वही एग्जाम में पूछा जाता है। द नेक्स्ट है Dudhwa national park is situated on which Indian state. तो दुधवा नेशनल पार्क जो है वो कौन से इंडियन स्टेट में आता है? तो आपका आंसर होगा ऑप्शन बी यूपी, उत्तर प्रदेश में है दुधवा नेशनल पार्क। इसका ट्रिक मैंने आपको मेंशन किया था, ये इकलौता नेशनल पार्क है उत्तर प्रदेश का, बाकी वहाँ पर टाइगर रिजर्व्स भी है और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज भी है, बट अगर नेशनल पार्क पूछा गया तो दुधवा नेशनल पार्क है। ठीक है, तो वो यूपी का है। तो मैंने उसका ट्रिक आपको मेंशन किया था, अगर आपने वो वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा, बट जिन लोगों ने नहीं देखा है वो वीडियो ज़रूर जाके देखिए। उसमें हमारे इंडिया की सारे स्टेट्स के नेशनल पार्क को कवर अप किया गया है एक ट्रिक के साथ, और वो ट्रिक के मदद से आपको सारे नेशनल पार्क याद हो जाएंगे, तो आप वो वीडियो जाकर ज़रूर देखें। ठीक है, तो इसका जो ट्रिक था यूपी का वो था यूपी का दूध फेमस है, यूपी का दूध फेमस है। दुधवा से हमने दूध लिया था और वो कौन से स्टेट का ये याद में रखने के लिए हमने उससे ऐसा कनेक्ट किया था कि यूपी का दूध जो है वो फेमस है एंड दूध से हो जाएगा Dudhwa and Dudhwa belongs to Uttar Pradesh. ठीक है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश।
अब उत्तर प्रदेश की जो टाइगर रिजर्व्स है वो हम डिस्कस करेंगे। दुधवा भी उसमें आता है, then Pilibhit, Amangarh and Katarni Ghat. तो ये चार जो है ये टाइगर रिजर्व है। पीलीभीत टाइगर रिजर्व को रिसेंटली टी एक्स टू का अवार्ड दिया गया। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो टाइगर की संख्या थी वो डबल हो चुकी थी, इसलिए उन्हें टी एक्स टू का अवार्ड दिया गया। ये रिसेंट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, मैंने इसलिए आपके साथ शेयर की। देन अमनगढ़, ये जो है इसका ब्रैकेट में आपको दिख रहा होगा buffer of Corbett tiger reserve. अब जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व तो उत्तराखंड में, फिर मैंने यहाँ पे बफर ऑफ लिखा है। इसी का मतलब ये होता है कि जब मैंने आपको बताया नवंबर नाइन टू थाउजेंड में जब उत्तर प्रदेश से उत्तरांचल को निकाला गया, उस टाइम पे ऐसा हुआ कि कुछ जो पार्ट था उत्तराखंड का वो उत्तर प्रदेश में ही रह गया, ठीक है। तो वो जो पार्ट है, ठीक है, वो है आपका अमनगढ़ टाइगर रिजर्व, ठीक है। तो उसका जो कुछ पार्ट है वो जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व का जो कुछ पार्ट है वो हमारा यूपी में भी आता है और उस पार्ट को बोलते हैं हम अमनगढ़, और वो टाइगर रिजर्व है, इसलिए उसे बोला जाता है buffer of Corbett tiger reserve, ठीक है। एक्चुअली वो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में ही आता है, बट जब ये पार्टीशन हुआ एंड उस टाइम के पार्टीशन में कुछ जो जिम कॉर्बेट का पोर्शन था वो उत्तर प्रदेश में ही रह गया, इसलिए उसे buffer of Corbett tiger reserve बोला जाता है और वो अमनगढ़ है, ठीक है। इसलिए आपको ये ध्यान में रखना होगा। एंड कतरनी घाट जो है ये भी एक टाइगर रिजर्व है, तो ये वहाँ के इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व है और बहुत बार एग्जाम में पीलीभीत ही पूछा जाता है, ठीक है। देन बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है wildlife and bird sanctuary of Uttar Pradesh. अब यहाँ पे जो ग्रीन में है वो बर्ड वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है एंड जो ब्लैक में है वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है। तो बर्ड में जो इंपॉर्टेंट है आपकी वो है Okhla bird wildlife sanctuary, then Nawabganj भी इंपॉर्टेंट आती है, Patna bird wildlife sanctuary भी इंपॉर्टेंट है, Samaspur bird wildlife sanctuary again important है, ठीक है। तो आपको ये सारी ध्यान में रखनी होगी। एंड वाइल्ड लाइफ में जो कुछ इंपॉर्टेंट है वो है हस्तिनापुर, देन आपका आता है महावीर स्वामी, देन आप आता है नेशनल चंबाल, सूर सरोवर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Then Ranipur wildlife sanctuary. तो आपको ये सारी सेंचुरीज ध्यान में रखनी होगी, ये सारी इंपॉर्टेंट है, बट जो बहुत बार एग्जाम में पूछी जाती है वो मैंने आपके साथ डिस्कस की, तो आपको ये सब ध्यान में रखना होगा, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। Which of the following hydro electric power plant is situated in Uttar Pradesh? Uttar Pradesh के अंदर कौन सा हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट है? तो आंसर होगा option D, Rihand hydro electric power plant. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आंसर क्वेश्चन है ये, क्योंकि एग्जाम में जैसे मैंने आपको बताया था कि डैम्स और रिवर में भी उसे पूछा जाता है, उसी तरह हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन या फिर ये पूछा जाता है कि Rihand hydro electric power plant कहाँ पर है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और मैंने जो चार्ट में मेंशन किया उसमें नरोरा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार अभी तक के एग्जाम में पूछा गया है नरोरा एटॉमिक पावर प्लांट कहाँ, कौन सी स्टेट से है, तो वो है यूपी से। तो आपको तो ये रट ही लेना है कि नरोरा कहाँ पर है, ठीक है। कोयना जो है वो महाराष्ट्र में है, श्रीशैलम जो है वो आंध्र प्रदेश में है, सरदार सरोवर डैम जो है वो गुजरात में है, ठीक है। यहाँ पे जो रिहांद है वो आपका यूपी में आता है और वो एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट है। मैंने पावर प्लांट को तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया है, nuclear, thermal and hydro. Hydro में रिहांद ध्यान में रखना है, न्यूक्लियर में नरोरा एंड थर्मल में कुछ ज़्यादा है तो उसमें से जो इंपॉर्टेंट है वो आपको मैं बताऊंगी, ओबरा, अनपारा, पानकी, सिंगरौली, ठीक है, ये सारे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप सारे ध्यान में रखते हो तो बहुत ही अच्छी बात है, बट एटलीस्ट आपको इंपॉर्टेंट ध्यान में रखना होगा जो है अनपारा, ओबरा, पानकी, सिंगरौली, ये सारे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आपको ये सब कुछ ध्यान में रखना होगा। बढ़ते आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following airport is located in Uttar Pradesh. इनमें से कौन सा एयरपोर्ट जो है वो उत्तर प्रदेश में है? तो आंसर होगा option C, Chaudhary Charan Singh international airport, ये है आपका उत्तर प्रदेश में। तो उत्तर प्रदेश में जो जो एयरपोर्ट्स है वो हम सारे डिस्कस कर लेते हैं। लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट जो है वो वाराणसी में है, चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट जो है वो लखनऊ में है, then Allahabad airport, Dehradun airport and Agra airport, ठीक है। आगरा उत्तर प्रदेश में है, देहरादून एयरपोर्ट देहरादून में ही है एंड इलाहाबाद एयरपोर्ट इलाहाबाद में ही है। ये सारे एयरपोर्ट जो है, ये सारे जो एयरपोर्ट्स है उत्तर प्रदेश के, ठीक है, जो आपको ध्यान में रखने होंगे। अब कैसा होता है कि इलाहाबाद एयरपोर्ट जो है वो इलाहाबाद में ही है, देहरादून एयरपोर्ट जो है वो देहरादून में है, तो उसको पूछने मतलब वो पूछने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमें इजीली पता चल जाएगा कि वो जो है वो यूपी के डिस्ट्रिक्ट से है, तो हम इजीली आंसर कर देंगे। तो एग्जाम में जो मोस्टली पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट या फिर चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट। तो इनको याद करने का ट्रिक मैंने इसी पे भी एक वीडियो बनाया था, टॉप 25 इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट्स, जो कि बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगेन जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं एंड जिन लोगों ने ये वीडियो एयरपोर्ट वाला नहीं देखा होगा वो ज़रूर जाके देखे। सिर्फ 25 एयरपोर्ट को कवर अप करवाया है और बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रिक बताई हुई है एंड वो ट्रिक की मदद से आपको सारे इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट जो है वो याद हो जाएंगे पर्टिकुलर स्टेट्स के। तो हमारा इसका जो ट्रिक था वो ऐसा था, चाचा चौधरी लखनऊ से वाराणसी शास्त्री जी से मिलने आए, ठीक है। अब लखनऊ में कौन सा एयरपोर्ट है? चौधरी चरण सिंह, इसलिए हमने क्या लिया, चाचा चौधरी। कहाँ से आए वो? लखनऊ से आए। कहाँ पर आए? वाराणसी में आए। और वाराणसी में कौन सा एयरपोर्ट है? लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट, इसलिए वो शास्त्री जी से मिलने आए। तो हमारा इसका ट्रिक हो गया, चाचा चौधरी लखनऊ से वाराणसी शास्त्री जी से मिलने आए, ठीक है। ये हमारा यूपी के एयरपोर्ट का ट्रिक बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से जो दो इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट्स हैं वो है लाल बहादुर शास्त्री एंड चौधरी चरण सिंह, जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। द नेक्स्ट है, which of the following stadium is located in Uttar Pradesh. इनमें से कौन सा स्टेडियम जो है वो उत्तर प्रदेश का है? तो आपका आंसर होगा option D, Green Park International Stadium.
Green park international stadium जो है वो उत्तर प्रदेश का स्टेडियम है। अब उत्तर प्रदेश के कुछ जो स्टेडियम्स है वो यहाँ पे मेंशन किए हैं। ग्रीन पार्क उनमें से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपका आता है कानपुर के अंदर, ठीक है। Then K D Singh Babu stadium जो है वो लखनऊ में है। ग्रेटर नोएडा स्टेडियम वो ग्रेटर नोएडा में है। देन एकाना स्टेडियम जो है वो लखनऊ में है। Doctor B R Ambedkar international stadium जो है वो फैज़ाबाद में है। देन नेहरू स्पोर्ट्स स्टेडियम गा, गाजीपुर में है। इंदिरा गांधी स्टेडियम बहराइच में है। तो ये सारे स्टेडियम है, इसमें से मैंने कुछ आपके साथ डिस्कस किए। रिमेनिंग आपको एक बार एग्जाम से पहले रीड करना है और इम्पॉर्टेंट स्टेडियम जो है वो मैं आपको ऑलरेडी रीड करके बता देती हूँ। तो आपको मैंने यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट स्टेडियम्स बताए जो कि आपको ध्यान में रखना होगा। अभी तक के हमने क्या क्या देखा, स्टेडियम्स देखे, एयरपोर्ट्स देखे, थर्मल पावर प्लांट्स देखे, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज देखी, नेशनल पार्क देखे, डैम्स एंड रिवर देखा, GI Tags देखा, देन हमने देखा रामसार साइट्स देखी और मैंने कुछ फैक्ट्स बताई अबाउट यूपी आपको, ठीक है। आई होप आपको अभी तक का सब कुछ समझ आया होगा। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा temple. Ram Janmabhoomi temple will be constructed in which city. अभी राम जन्मभूमि टेम्पल जो बनने जा रहा है, जिसका पहला स्लैब जो है वो चढ़ चुका है, वो कहाँ पर बन रहा है? तो वो बन रहा है आपका अयोध्या में। ऑप्शन डी अयोध्या इसका सही आंसर होगा। राम जन्मभूमि टेम्पल जो बन रहा है, कंस्ट्रक्ट हो रहा है, वो अयोध्या में हो रहा है, जो कि उत्तर प्रदेश में आता है। तो अब हम देखेंगे कुछ Famous Temples यूपी के। बहुत ही फेमस जो है उसी को ही मेंशन किया है, जैसे कि राम जन्मभूमि, श्री कृष्ण जन्मभूमि मंदिर, गोरखनाथ मठ temple, Kashi Vishwanath temple, Banke Bihari temple, Sarnath temple, Sankat Mochan Hanuman temple. ये सारे टेम्पल जो है वो बहुत ही ज़्यादा फेमस टेम्पल्स है यूपी के। वैसे तो बहुत सारे टेम्पल्स है, पर जो भी फेमस वन है वो सारे मैंने यहाँ पे मेंशन किए। एक और बात आपको ध्यान में रखनी होगी कि अयोध्या एयरपोर्ट का नाम जो है अभी वो रीनेम कर दिया गया है और उसका नाम रख दिया गया है मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम एयरपोर्ट, ठीक है। तो एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन थी। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा मोन्यूमेंट से related. Bara Imambara is an important monument which is located in Uttar Pradesh in which city. तो उत्तर प्रदेश में ही है ये मॉन्यूमेंट बारा इमामबाड़ा, जो कि कौन से सिटी में ये हमें पूछा गया है, तो आंसर होगा ऑप्शन बी लखनऊ। एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसी बेसिस पे इस सेशन को लेकर आया है, ठीक है। बहुत बार ऐसा होता है कि हम चीज़ें पढ़ते हैं, हमें पता तो है कि वो यूपी में है, बट ये नहीं पता होता है कि पर्टिकुलर कौन से सिटी से है, ठीक है।
जो वो स्टेट से बिलोंग होते करते हैं उन्हें तो इजीली पता होता है, बट वो जो स्टेट से बिलोंग नहीं करते हैं उन लोगों को यहाँ पे दिक्कत जाती है। इसलिए आपको जब भी आप कुछ पढ़ रहे हो Static GK, आपको उसको अच्छे से थरली पढ़ना है ताकि आपको किस टाइप का भी क्वेश्चन पूछा जाए तो आप एग्जाम में उसका आंसर कर पाओ। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी लखनऊ। बारह इमामबाड़ा जो है वो उत्तर प्रदेश की लखनऊ सिटी में है। तो अब हम कुछ डिस्कस करेंगे Important Monuments of Uttar Pradesh. उसमें आता है हमारा काशी विश्वनाथ टेम्पल जो कि वाराणसी में है, जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस टेम्पल है और वो एक Important Monument भी है यूपी का। देन ताजमहल सभी का पता होगा, ये सेवन वंडर्स ऑफ वर्ल्ड में भी आता है, बहुत ही खूबसूरत है, वो एक Important Monument है अगेन यूपी का। देन फतेहपुर सीकरी, ये भी आगरा में है, जिसे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी मिला है। देन बारह इमामबाड़ा लखनऊ से है, वाराणसी घाट वाराणसी में आता है, सारनाथ स्टूपा वाराणसी में आता, आता है। देन इलाहाबाद म्यूजियम जो है वो इलाहाबाद में है, कानपुर संग्रहालय जो है वो भी कानपुर में है, सारनाथ म्यूजियम वाराणसी में है। ठीक है, सारनाथ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे फतेहपुर सीकरी पूछने के चांसेस है, बारह इमामबाड़ा पूछ सकते हैं, काशी विश्वनाथ टेम्पल पूछ सकते हैं। देन आनंद भवन जो है वो इलाहाबाद में है, अकबर का टॉम जो है वो आगरा में है। एंड ये भी मॉन्यूमेंट्स ही है, बट इसमें हमने फोर्ट एंड पैलेसेस को मेंशन किया है, तो आगरा फोर्ट इंपॉर्टेंट आता है, then Aligarh fort, Allahabad fort, Jhansi fort, ठीक है, ये तो आपको पता ही चल जाता है कि ये यूपी में, ठीक है। देन रामनगर फोर्ट ये पूछा जा सकता है, केसरबाग फोर्ट, केसरबाग पैलेस जो है वो इम्पॉर्टेंट है। Then Rani Mahal, Sikandar Bagh, Birbal Bhawan, palace of Jodhabai, ये सारे जो है ये Important Monuments है। उसमें मैंने आपके फोर्ट्स, पैलेसेस, म्यूजियम्स ये सारे कवर अप के जो कि यूपी के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे तो बहुत ज़्यादा मॉन्यूमेंट्स है यूपी में, बट यहाँ पे जो हमने लाए हैं वो जो भी इम्पोर्टेंट है और जो फेमस वंस है वही यहाँ पे डिस्कस किए गए, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा सिटीज़ एंड रिवर, उसी से रिलेटेड हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे एंड आफ्टर दैट रिलेटेड उसकी उसी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देखेंगे। Prayagraj, previously known as Allahabad, is situated at the confluence of Ganga, Yamuna and which of the following river? तो क्वेश्चन ऐसा है कि प्रयागराज जो है वो इनमें से कौन सी नदी के संगम पर स्थित है? तो प्रयागराज जो है वो तीन नदियों के संगमों के ऊपर बनाया गया है, वो है गंगा, यमुना एंड सरस्वती। हमें क्वेश्चन में गंगा यमुना जो है वो दिया हुआ है, हमें पूछा गया था कि तीसरी रिवर कौन सी है, तो आंसर हो जाएगा option C Saraswati river. And Prayagraj का जो पहले नाम हुआ करता था वो हुआ करता था इलाहाबाद, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सरस्वती रिवर। अब हम कुछ डिस्कस करते हैं सिटीज एंड रिवर।
आगरा जो है वो यमुना रिवर के ऊपर है। देन प्रयागराज जो मैंने अभी आपको बताया, गंगा, यमुना, सरस्वती, इन तीनों के संगमों के ऊपर स्थित है। देन अयोध्या जो है वो सरयू नदी के ऊपर है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि अयोध्या कौन से नदी के ऊपर है, तो वो है सरयू। देन कानपुर जो है वो गंगा। देन वाराणसी गंगा, ये इंपॉर्टेंट है। मथुरा जो है इंपॉर्टेंट है, यमुना रिवर के ऊपर है। देन आपका कन्नौज जो है वो गंगा रिवर के ऊपर है। देन गोरखपुर है वो राप्ती नदी के ऊपर है। लखनऊ गोमती रिवर के ऊपर है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स है जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस की। रिमेनिंग जो है वो आपको खुद को ही पढ़ना है एंड अच्छे से ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है हमारा which of the following is the longest platform by the length in the Uttar Pradesh. Uttar Pradesh का सबसे लॉन्गेस्ट प्लेटफॉर्म कौन सा है? ठीक है, तो आंसर हो जाएगा आपका option D, Gorakhpur railway station. Gorakhpur railway station जो है वो उत्तर प्रदेश का सबसे लॉन्गेस्ट स्टेशन है, जो कि है 1.35 किलोमीटर का, ठीक है। एंड अगर ऐसा पूछा गया है आपको कि द लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी रिवर कौन सी है, तो वो होगी यमुना रिवर, ठीक है, जिसकी लेंथ है 1376 किलोमीटर, ठीक है। अगर आपको पूछा गया कि लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी रिवर कौन सी है तो वो होगी Yamuna. And longest railway platform पूछा गया तो आंसर हो जाएगा गोरखपुर रेलवे स्टेशन, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? Option D, Gorakhpur railway station. बढ़ते आगे, नेक्स्ट है which city is known as the Petha Nagari in Uttar Pradesh. Uttar Pradesh में कौन सी सिटी को पेठा नगरी बोला जाता है? तो सभी को इसका आंसर पता होगा, आगरा का जो पेठा होता है वो बहुत ही ज़्यादा फेमस होता है, इसलिए यूपी को पेठा नगरी भी बोला जाता है। तो आंसर होगा ऑप्शन बी आगरा। तो आगरा को बोला जाता है पेठा नगरी। अब हम कुछ निक नेम्स को डिस्कस करेंगे उत्तर प्रदेश के। आगरा को बोला जाता है पेठा नगरी एंड सिटी ऑफ ताज, क्योंकि वहाँ पे ताजमहल है। देन इलाहाबाद और प्रयागराज को बोला जाता है abode of God, city of prime minister and Sangam city. Then Kanpur को बोला जाता है leather city of world, Manchester of north India. Lucknow को बोला जाता है city of Nawab, Constantinople of east, Shiraz a Hind, the golden city of India. Then Varanasi को बोला जाता है the city of light, city of learning, holy city, oldest living city on earth, the religious capital of India and the spiritual capital of India. बहुत ही अच्छा सिटी है ये वाराणसी, तो आपको ये ध्यान में रखना होगा, इसमें पूछा सक-, पूछ सकते हैं। देन मेरठ, मेरठ को बोला जाता है sport capital of India, Caesar city and Kannauj को बोला जाता है grass of east and perfume capital of India, ठीक है। तो ये कुछ निकनेम्स थे जो हमने डिस्कस किए उत्तर प्रदेश के, तो आपको ये सब कुछ ध्यान में रखना होगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, निकनेम से रिलेटेड भी बनता है, बहुत बेसिक क्वेश्चन होता है बट हमें नहीं पता होता है, ठीक है। इसलिए यहाँ पे सारे मेंशन किए हैं, आपको सब कुछ ध्यान में रखना होगा।
Then next topic है हमारा लेक्स इन उत्तर प्रदेश। तो लेक्स में आता है हमारा रामघर ताल जो है वो गोरखपुर में है, बड़ा ताल बड़ा ताल गोखुर जो कि शाहजहानपुर में है, देन सुरहा ताल जो है वो बालिया में है, मोती एंड गौर झील जो है वो रामपुर में है, शेख झील जो है वो अलीगढ़ में है, देन गोविंद वल्लभ पंत सागर जो है वो सोनभद्र में है, देन आपका बारह बरुआ सागर जो है वो झांसी में है, भरत कुंड जो है वो अयोध्या में है, देन आपका गोविंद कुंड जो है वो मथुरा में है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट है। लेक्स, पूल्स एंड कुंड जो भी इंपॉर्टेंट है वो मैंने यहाँ पे सारे मेंशन किए। बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे लेक्स भी है, लेकिन हम इस वीडियो में जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है और जो भी एग्जाम में पूछी जाती है बस वही लाई है, इसलिए आपको ये जो सेशन है वो पूरा अच्छे से ध्यान में रखना होगा, ठीक है, क्योंकि आपकी एग्ज़ाम के लिए इसमें ऐसा कोई टॉपिक नहीं है जो छूटा है, ठीक है। अगर कोई टॉपिक आपको लगता है कि आप हमने ये कवर अप नहीं किया तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, ताकि हम आने वाला अगर यूपी के लिए कोई सेशन लाते हैं तो उसमें ज़रूर वो भी टॉपिक कवर अप किया जाएगा, ठीक है। बट इसमें ऑलमोस्ट सारे टॉपिक्स को कवर अप किया गया ताकि आपको एग्ज़ाम के लिए अगर आप जब भी ये वीडियो खोलो तो आपकी कंप्लीट रिविजन हो जाए, ठीक है। तो ये कुछ हमने लेक्स को डिस्कस किया जो कि इंपॉर्टेंट है। रामघाट ताल जो कि गोरखपुर है, देन बड़ा ताल जो है वो शाहजहानपुर में है, देन आपका सुरहा ताल जो है वो बालिया में है, देन आपका बरुआ सागर जो है वो झांसी में है, भरत कुंड जो है वो अयोध्या में है, ठीक है, देन गोमती ताल जो है वो पीलीभीत में है, ठीक है, एंड गोविंद कुंड जो है वो आपका गोवर्धन मथुरा में। ये कुछ इंपॉर्टेंट लेक्स, पूल एंड कुंड है जो कि हमने डिस्कस किए। बढ़ते आगे तो देखते हैं हमारा next question, Kumbh Mela 2021 is celebrated in which of the following city. तो कुंभ मेला 2021 का कहाँ पर सेलिब्रेट किया जा रहा है? तो आंसर होगा आपका ऑप्शन सी हरिद्वार। 2021 का जो कुंभ मेला है वो हरिद्वार में सेलिब्रेट किया जा रहा है। कुंभ मेला जो होता है वो चार बार होता है बारह साल में और वो रोटेट किया जाता है इन चार प्लेसेस में। हरिद्वार में होता है वो गंगा रिवर पर, उज्जैन में होता है वो शिप्रा रिवर पर, नासिक में होता है वो गोदावरी रिवर पर और प्रयागराज में होता है वो गंगा जमुना एंड सरस्वती का जो संगम होता है वो रिवर में, ठीक है। तो कुंभ मेला जो होता है वो बीस इक्कीस का होने वाला जो हुआ है वो हरिद्वार में हुआ है और आज सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल है, वो सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल तक ही रहने वाला है। इस साल वो पंद्रह ही दिन सेलिब्रेट किया गया ड्यू टू कोविड, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें ये है कि कुंभ मेला जो है वो यूपी का एक फेस्टिवल्स में आता है एंड वो बारह साल में चार बार मनाया जाता है और वो इन चार जगहों पे रोटेट किया जाता है, ठीक है। आई होप आपको समझ आया होगा। बढ़ते हैं आगे और हम देखते हैं अभी कुछ fairs and festivals of Uttar Pradesh. बढ़ते हैं आगे, अब हम देखते हैं कुछ फेयर्स एंड फेस्टिवल। तो ये कुंभ मेला जो था ये एक फेस्टिवल था उत्तर प्रदेश का, ठीक है।
अब हम कुछ इंपॉर्टेंट और भी जो फेस्टिवल्स है वो डिस्कस करेंगे, जैसे कि वहाँ पे मनाया जाता है Magh fair, Bateshwar fair, Gaucharan fair, then आपका महाशिवरात्रि वाराणसी में बहुत धूमधाम से मनाया जाता है, देन कंस का मेला, Shravana festival, Brahmotsav, Kumbh fair, Shakambhari fair, Nauchandi fair, ये सारे फेयर्स जो है और ये जो फेस्टिवल्स है ये उत्तर प्रदेश के फेस्टिवल है जो कि वहाँ से बहुत धूमधाम से मनाए जाते हैं। ये माघ फेयर, ये जो पिक्चर है ये माघ फेयर का है जो कि वहाँ पे मनाया जाता है, तो आपको ये भी ध्यान में रखना होगा। बढ़ते आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is not a popular dance form of Uttar Pradesh. इनमें से कौन सा जो है वो यूपी का डांस फॉर्म नहीं है? ठीक है, तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए तेरह ताली। तेरह ताली जो है वो राजस्थान का डांस फॉर्म है और रिमेनिंग थ्री जो है वो यूपी के है, चारकुला, कथक एंड रामलीला। कथक जो है वो क्लासिकल डांस फॉर्म है यूपी का और जो चारकुला एंड रामलीला है वो फोक डांस है। ठीक है, तो अब हम कुछ जो इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म्स है वो यूपी के देखते हैं। नौटंकी, रासलीला, कजरी, झोरा, चापेली, जैता, चारकुला, रामलीला, चोलिया, देन है पांडव, सवंगा, राई, अहीर, ये कुछ इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म है जो कि आपको ध्यान में रखने होंगे। कथक जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो क्लासिकल डांस फॉर्म है इंडिया का, एंड रिमेनिंग जो है वो फोक डांसेज है। आपको ये सारे अच्छे से ध्यान में रखने होंगे। कुछ मैंने आपको जो डिस्कस किए वो इंपॉर्टेंट थे। तो ये था हमारा आज का सेशन जिसमें हमने यूपी का ऑलमोस्ट सारा जो general knowledge का पार्ट है वो कवर अप किया। उसमें मैंने आपको सारे टॉपिक्स अच्छे से एक्सप्लेन किए, किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस तरह के क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस किए, एंड साथ ही साथ जो इन्फॉर्मेशन है यूपी की वो भी मैं आपके साथ डिस्कस की, एंड जो भी इम्पोर्टेंट वन है एग्जाम में जिससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारी इन्फॉर्मेशन डिस्कस की। आई होप आपको सारा सेशन समझ आया होगा और पसंद भी आया होगा। अगर आपको आज का सेशन पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना है, अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो, और बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए तो आपको सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन मिले। So guys, thanks for watching and have a nice day.